Hey foodies, welcome to Kiran's cuisine kitchen. तो आज मैं बना रही हूँ virgin strawberry mojito, plus मैं इसके साथ बनाने वाली हूँ strawberry shake. तो recipe को आप एंड तक ज़रूर देखिएगा, बहुत ही इजी recipe है। तो चलिए recipe स्टार्ट करते हैं। इस recipe को बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे एक सॉस पैन लिया है, उसमें आप डाल दें वन थर्ड कप शुगर और वन थर्ड कप पानी लेना है। अभी हम इसे गैस पे रख के मेल्ट करेंगे। मैंने गैस का फ्लेम मीडियम ही रखा है। इसमें हमें एक या दो तार की चाशनी नहीं बनानी है। जैसे ही शुगर मेल्ट हो जाएगी हमें गैस को बंद कर देना है और इसे हम बहुत अच्छे से ठंडा होने देंगे और इसी शुगर सिरप को हम यूज़ करेंगे आगे। उसके बाद आप एक स्टील का ग्लास ले लें, उसमें आपको डाल देना है पाँच से छः स्ट्रॉबेरीज़। तो स्ट्रॉबेरीज़ को बहुत अच्छे से धो ले, साफ़ कर ले और फिर उसको देखिए इस तरह छोटा-छोटा कट करके आपको डाल देना है। तो मैं यहाँ पे बेलन यूज़ कर रही हूँ इसे क्रश करने के लिए। अगर आप इसको लार्ज क्वांटिटी में बना रहे हैं तो आप मिक्सर जार भी यूज़ कर सकते हैं इसका प्योरे बनाने के लिए। बेसिकली जब आप बेलन या फिर वुडन का हमाम दस्ता यूज़ करते हैं इसे क्रश करने के लिए, उस प्रोसेस को मडलिंग कहा जाता है। तो यहाँ पे स्ट्रॉबेरी जो है बहुत अच्छे से क्रश हो गई है। तो मैंने यहाँ पे पंद्रह से बीस जो पुदीना लीव्स रहता है, मिंट लीव्स, वो लिया है और इसे भी हम क्रश कर लेते हैं। आपको फ्रेश पुदीना लीव यूज़ करना है। अब यहाँ पे मैंने दो स्मॉल साइज़ की ग्लास यूज़ की है, उसमें मैं डाल रही हूँ स्ट्रॉबेरी क्रश। क्रश की जो क्वांटिटी है डिपेंड करता है कि आपकी ग्लास कितनी बड़ी है, उसके हिसाब से आपको इसके अंदर स्ट्रॉबेरी का प्यूरे या फिर क्रश डालना है। उसके बाद मैंने इसमें डाला है मिंट लीव्स तीन से चार और शुगर का सिरप जो हमने बना के रखा था वो बहुत अच्छे से ठंडा हो गया है। उसके बाद आपको इसके अंदर डाल देना है। मैंने यहाँ पे वन टेबल स्पून यूज़ किया है, आप अपने टेस्ट के अनुसार ज़्यादा भी ले सकते हैं। लेमन के छोटे-छोटे पीसेस करके इसमें मैंने डाले हैं और वन फोर्थ टी स्पून मैंने इसमें ब्लैक सॉल्ट भी ऐड किया है। अब मैं इसके अंदर डाल रही हूँ प्लेन सोडा। वैसे इसके अंदर प्लेन सोडा ही यूज़ किया जाता है, आप चाहे तो इसमें स्प्राइट भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आप स्प्राइट यूज़ करते हैं तो फिर आपको इसमें शुगर सिरप ऐड नहीं करना है। थोड़ा-थोड़ा करके ही सोडा ऐड कीजिएगा, नहीं तो उफन के बाहर आ जाएगा। एक बात का आप इसमें ध्यान रखें कि आप इसमें शुगर या फिर शुगर का पाउडर यूज़ नहीं करें, उससे जो टेस्ट है वो इतना अच्छा नहीं आता है। तो स्पून से मैंने इन सभी चीज़ों को बहुत अच्छे से मिक्स कर लिया है और इसे थोड़ा सा अट्रैक्टिव बनाने के लिए मैं साइड में लगा रही हूँ एक लेमन का स्लाइस।
तो यहाँ पे जो मैंने स्ट्रॉबेरी यूज़ करी थी वो बहुत ही खट्टी थी, इसीलिए मैंने यहाँ पे लेमन जूस यूज़ नहीं किया है। अगर आपकी स्ट्रॉबेरी काफ़ी मीठी है तो आप इसमें हाफ़ टी स्पून जितना लेमन जूस ऐड कर सकते हैं। तो ये लीजिए हमारा strawberry mojito बनके रेडी है। तो अब जल्दी से strawberry shake भी बना लेते हैं। उसके लिए मैंने यहाँ पे सात से आठ स्ट्रॉबेरीज़ को बहुत अच्छे से धो लिया है, उसके लीव्स जो हैं वो निकाल ली है। स्ट्रॉबेरी पे बहुत ज़्यादा मिट्टी लगी हुई आती है तो इसे तीन से चार बार पानी से धोना कंपलसरी है। तो स्ट्रॉबेरीज़ को मैंने बीच में से कट भी कर लिया है, कई बार इसमें बीच में लटे आती है तो इसलिए आपको इसे बीच से कट करके देखना ज़रूरी है। उसके बाद आप एक मिक्सर जार ले लें, उसे भी मैंने बहुत अच्छे से साफ़ कर लिया है और अब मैं इसमें डाल रही हूँ ये स्ट्रॉबेरीज़ जिसे हमने कट करके रखा था। उसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ वन ग्लास चिल्ड मिल्क। मैंने यहाँ पे फुल क्रीम मिल्क यूज़ किया है। मैंने यहाँ पे मीठा दूध यूज़ किया है, इसीलिए मैं इसमें शुगर जो है अलग से ऐड नहीं कर रही हूँ। आप इसमें टू टीस्पून जितना शुगर या फिर शुगर का पाउडर ऐड कर सकते हैं। तो ये देखिए मैंने इसको ब्लेंड कर लिया है, बट थोड़ा सा मैंने इसको इस तरह रखा है कि इसके अंदर हमें स्ट्रॉबेरी के चंक्स मिले। तो मैं सेम ग्लास यूज़ कर रही हूँ और इसे हम जल्दी से सर्व करते हैं एकदम चिल्ड। ऊपर से मैं थोड़े से इसके अंदर स्ट्रॉबेरी के चंक्स और डाल रही हूँ। तो आई होप कि आपको जो रेसिपी है पसंद आई होगी। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you.